Hello everyone, welcome to NEET UG in 10 <clears throat> brought to you by Unacademy, जो कि इंडिया का लार्जेस्ट ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म है। यहाँ आपको मिलती हैं daily live classes, live test and quizzes, structured courses and unlimited access 24/7 हमारे जितने भी वीडियो लेक्चर्स हैं, जितने भी स्टडी मटेरियल्स हैं उनकी। लेकिन उसके लिए आपको हमसे जुड़ना होगा। Unacademy Learning App download करिए गूगल प्ले स्टोर पे जाके या फिर iOS app store पे जाके, एंड then आपको लेना होगा हमारा NEET UG का पेड Subscription हमारे सारे फीचर्स अवेल करने के लिए। इसके लिए आपके पास कई ऑप्शंस हैं, 1, 3, 6, 12, 24। सिंस NEET UG का सिलेबस थोड़ा वास्ट है, थोड़ा टाइम टेकिंग होता है, इसलिए एक साल या दो साल का पैकेज सबसे ज़्यादा पॉपुलर एंड मोस्ट रिकमेंडेड भी है। स्पेशली जो बच्चे बिगनर्स हैं क्लास 11th ट्वेल्थ, उनके लिए तो ये बहुत ही एडवांटेजियस है। प्लस अगर आप मेरा रेफरल कोड LUV10 ये यूज़ करेंगे तो आपको मिलेगा एक्स्ट्रा 10% ऑफ जो भी हमारी बेस प्राइसेस हैं। मेरा नाम लव किशोर श्रीवास्तव है। मैकगिल यूनिवर्सिटी कनाडा में एज अ रिसर्चर मैं इस समय काम कर रहा हूँ और आप पर्सनली मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो मैंने अपना टेलीग्राम लिंक नीचे ऐड कर दिया है। तो आज हम बात करेंगे Dihybrid Cross की, ठीक है। लास्ट टाइम हमने बात की थी मोनोहाइब्रिड, ठीक है। मैंने आपको बताया था मोनोहाइब्रिड, हाइब्रिडाइजेशन मतलब दो प्लांट्स के बीच क्रॉस करना, ठीक। और हम जेनेटिक्स में अगर सिर्फ एक ही कैरेक्टर, जैसे प्लांट की हाइट हो गई, ठीक है, फ्लावर की पोजीशन हो गई, फ्लावर का कलर हो गया, सिर्फ एक ही कैरेक्टर कंसिडर करते हैं क्रॉसिंग के समय, तो उसको मोनोहाइब्रिड बोलते हैं, ठीक है। और डाई हाइब्रिड अब आप गेस कर गए इजीली। अब हम दो चीज़ें एक साथ ले रहे हैं, मान लो प्लांट की हाइट और फ्लावर का कलर, ठीक है, कुछ भी हो सकते हैं, सारे कैरेक्टर्स आपको बताए थे प्लांट के, ठीक है। तो अब दो कैरेक्टर एक साथ अगर लेके उसको क्रॉस किया जाए, स्टडी किया जाए, तो वो Dihybrid Cross कहलाएगा, ठीक है। देखिए इनहेरिटेंस ऑफ टू जीन्स इसको, ठीक। Mendel also worked with and cross pea plants that differed in two characters, जिसका एग्जांपल आप देख सकते हैं, cross between a pea plant that has seeds with yellow colour, seed का yellow colour and round shape. तो जो आपने सीड में देखा, एक चीज हो गई कलर, एक चीज हो गया शेप, है ना। दो चीज कंसिडर की मैंने। क्या क्या हो सकते थे? कलर जो हो सकता था वो हो सकता था येलो और ग्रीन। शेप क्या क्या हो सकता था? राउंड या रिंकल्ड, ठीक। अब बात आती है कि मेंडल ने क्या देखा, that seeds resulting from the crossing of the parents had yellow coloured and round shaped seeds, ठीक है ना। यानी कि डोमिनेंट क्या हुआ, येलो एंड ये तो आपको पहले ही बता रखा है कि जो पेरेंट की क्रॉसिंग से F1 में जो चीज़ आती है वो डोमिनेंट वाली होती है। तो यहाँ पे आपने डोमिनेंट गेस कर दिया कि येलो और राउंड होगा, ठीक। तो कैपिटल वाई येलो बताएगा, छोटा वाला वाई ग्रीन बताएगा, कैपिटल आर राउंड बताएगा, छोटा वाला आर रिंकल्ड बताएगा, ठीक। ये चीजें दिमाग में जान लेना क्योंकि आगे काम आएँगी। तो क्या हुआ, yellow colour was dominant over green and round shape was dominant over wrinkled, ठीक। These results were identical to those that he got when he made separate monohybrid crosses between yellow and green, ठीक है। अब मान लो सिर्फ कलर, सीड कलर उसने चूज किया, तब भी उसने देखा था कि येलो डोमिनेंट था ग्रीन के ऊपर, ठीक है, और राउंड अलग-अलग अगर देख रहा था, मोनोहाइब्रिड सिर्फ शेप देख रहा था तो राउंड और रिंकल्ड में राउंड डोमिनेंट था, ठीक। तो उसने देखा कि दो कंसिडर कर रहे हैं तब भी कोई खास फर्क नहीं पड़ रहा, जो डोमिनेंट है वो डोमिनेंट है, ठीक। अच्छा, जीनोटाइप यहाँ पे क्या-क्या हो सकता था आप देखिए, जो, जो पेरेंट्स थे ये होगा, है ना, क्योंकि पेरेंट्स प्योर लाइन होना है तो वो होंगे डोमिनेंट यानी राउंड एंड येलो, तो ये हो गया होमोजाइगस प्योर लाइन तभी तो होता है, और ये रिसेसिव हो, ठीक है। और दो आर क्यों होने हैं आपको पता ही है, दो वाई क्यों होने हैं ये भी आपको पता है, दो जीन्स होते हैं, दो एलील्स होते हैं, और ये, ये, ठीक। अच्छा, अब इनसे जो गैमीट बनेगा, अब आप समझ गए एक ही तरीके का तो गैमीट बनेगा, या तो आर वाई बन सकता है, इससे छोटा आर वाई बन सकता है। अब ये आपस में क्रॉस होंगे तो क्या बनेगा, कैपिटल आर स्मॉल आर, बड़ा वाई छोटा वाई, यही बनेगा। तो दो डोमिनेंट यहाँ पे आर आर प्रेजेंट है, इसीलिए वो राउंड और येलो मिले थे, ठीक है। अब आओ चलो देख लो एक बार, इसमें देख लेते हैं जो इसका ये है, अ, पुनेट स्क्वायर। पी जनरेशन क्या होगी, R R Y Y small R small Y. इससे जो गैमीट्स बनेंगे कौन से बनेंगे, ये बनेंगे, इससे ये बनेंगे, ये अभी हमने डिस्कस किया। एफ वन जनरेशन क्या होगा, एक कैपिटल एक स्मॉल, एक कैपिटल एक स्मॉल, यही होना चाहिए। अच्छा, अब इनसे गैमीट्स कितने बनेंगे ये आप देखो, तो चार तरीके के गैमीट्स मिलेंगे। क्या क्या, पहला तो मिलेगा कैपिटल आर स्मॉल वाई, ठीक है। दूसरा क्या मिल सकता है, छोटा आर ले लो बड़ा वाई ले लो। तीसरे में बड़ा आर ले लो छोटा वाई ले लो, और चौथे में दोनों छोटे छोटे, ठीक है। दोनों केस से यही बनेंगे। तो देखो एक साइड सेट कर दो ये मेल का, एक साइड सेट कर दो फीमेल का, <clears throat> इतने में तो कोई पंगा नहीं फंस रहा, ठीक है। अब इनको क्रॉस कराओ, देखो तो capital R Y capital R Y करोगे तो ये मिलेगा, ठीक। एज सच जितने भी क्रॉस हैं इनको बना दोगे तो तुमको देखो कितने मिल रहे हैं इस केस में, एक दो तीन चार थे, एक दो तीन चार, तो फोर इंटू फोर यानी टोटल सिक्सटीन मिलेगा, ठीक है। सिक्सटीन कॉम्बिनेशंस मिल रहे हैं यहाँ देखो, अब बात आती है <clears throat> कि इसका फिनोटाइप और जीनोटाइप क्या होगा। तो देखो इसमें इस हिसाब से ही बना हुआ है, जो डोमिनेंट वाले हैं यहाँ शेप से देखो, जिसमें एक भी कैपिटल आर हुआ तो हमको जो कॉम्बिनेशन है वो भी तो चार मिलेगा। नीचे देखो एक हुआ राउंड येलो, जिसका मतलब होगा ये, ये या फिर, ठीक है, या फिर एक वाई छोटा वाई, ठीक है, समझ गए ना, एक एक डोमिनेंट प्रेजेंट होगा दोनों में, ठीक। राउंड ग्रीन का क्या मतलब है कि आर वाला जो है वो ये प्रेजेंट हो सकता है, लेकिन वाई दोनों केस में छोटा होगा, या ठीक है, तो इन दोनों केस में क्या बनेगा, देखो राउंड ग्रीन राउंड ग्रीन, ठीक है। तो इस तरीके से तुम अगर टोटल नंबर काउंट करना शुरू करोगे, रिंकल्ड येलो का क्या मतलब होगा, जो आर है वो छोटा होगा, और या फिर इन दोनों केस में क्या बनेगा, खुद देखो, ये तो छोटा है इसलिए रिंकल्ड, ये एक केस में हेट्रोजाइगस है, एक केस में होमोजाइगस है, लेकिन दोनों ही केस में ये रिंकल्ड येलो बनेगा। रिंकल्ड ग्रीन का मतलब सब का सब रेसेसिव है, यानी ये एक ही कंडीशन बनेगी, ये वाली जो ये है, ठीक है। अब इसको काउंट करना शुरू करोगे तो राउंड येलो जितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और नौ, ठीक, तो देखो नौ आ गया। राउंड और ग्रीन देखो तो ये है वन, ये है टू, ये है थ्री, तो ये थ्री आ गया, ठीक। रिंकल्ड येलो वाले देख लो जो इस टाइप के हैं, ये भी आएँगे क्या, वन टू और थ्री। क्यों बन रहा है इनका जीनोटाइप तुम देख सकते हो, ठीक है, जीनोटाइप देख के समझ में आ जाएगा सीधे सीधे कि ये क्या बनेंगे। तो ये रिंकल्ड येलो हो गया, और एक अब टोटल ऐड कर लो, कितना होना चाहिए था, सिक्सटीन होने चाहिए थे। Nine plus three is twelve, plus three is fifteen, plus one is total sixteen, ठीक है। तो अब इसका बेस्ट तरीका समझने के लिए क्या है, याद रखने के लिए क्या है, बस आपको इतना याद रखना है, ये समझ में आ गया अगर कि यहाँ गैमीट्स क्या बन रहा है, ठीक है, पेरेंट जनरेशन से, तो एफ वन जनरेशन आप बता लोगे, एफ वन जनरेशन से क्या क्या गैमीट्स बन रहा है ये हमने देख लिया, वही इंपॉर्टेंट चीज होती है, ठीक है ना। एफ वन जनरेशन के गैमीट्स अगर आप देख लोगे तो आधी कहानी वहीं खत्म हो जाती है, ठीक। अच्छा, अब बात आ गई कि ये जो टोटल हमको कॉम्बिनेशन मिला, ये हमको फिनोटिपिक रेशियो मिल गया इसका, ठीक है। जीनोटिपिक रेशियो क्या होगा, थोड़ा सा ज्यादा बड़ा हो जाएगा। अब अगर कैलकुलेट कर सकते हो तो खाली टाइम अगर हो रफ में तो प्रैक्टिस करने के लिए इसका जीनोटिपिक रेशियो भी निकाल सकते हो, लेकिन वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, इसलिए उतनी उसकी चिंता करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो आई होप कि एक बेसिक dihybrid cross, दो क्रॉस जब लेके चल रहे हैं तो चीजें कैसे होंगी, बेसिक मोनोहाइब्रिड वाला ही कंसेप्ट है। डोमिनेंट होगा जो वो डोमिनेंट रहेगा ही रहेगा, जो रेसेसिव है वो रेसेसिव रहेगा। अगर डोमिनेंट के दोनों में, ये तुमने देखा चार कॉम्बिनेशन बनेंगे ना, हाँ, एक केस में पहला वाला डोमिनेंट है दूसरा भी डोमिनेंट, एक केस में पहला डोमिनेंट दूसरा रेसेसिव, तीसरे केस में पहला रेसेसिव दूसरा डोमिनेंट, और चौथे केस में दोनों डोमिनेंट। ये चीजें दिमाग में रखोगे तो उसके बाद कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। तो आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, कमेंट करो, सब्सक्राइब करो। LUV10 जो मेरा रेफरल कोड है ये यूज़ करके आप Unacademy से जुड़ सकते हैं। एंड पर्सनली मुझसे जुड़ना है तो मैंने अपना टेलीग्राम लिंक नीचे ऐड कर दिया है, जहां पे आप मेरी क्लासेस का रेगुलर अपडेट पा सकते हो।